नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 21 जनवरी के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट रहने वाले हैं। H P U G first second and third year वाले स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे एक बड़ा अपडेट आया हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ HPU जो है वो ICDEOL B A B com का जो सिलेबस है वो जारी हुआ है, इसमें अब जो है वो बी और B.Com के लिए नया सिलेबस रहेगा, उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ यहाँ पे Himachal Pradesh board of school education Dharamshala ने टेंथ और +2 की जो Datesheet है वो जारी कर दी है, तो उसके रिगार्डिंग भी अपडेट रहने वाला है। इसी के साथ हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने SOS की एट्थ और टेंथ की जो परीक्षा है उसका परिणाम भी घोषित कर दिया है, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। इसी के साथ Himachal Pradesh board of school education Dharamshala की परीक्षा में नकल करने वाले 8 यहाँ पे स्टूडेंट्स को 1 साल के लिए अयोग्य घोषित कर दिया है, तो उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे एक अपडेट रहने वाला है। और इसी के साथ JOA IT post code 817 के रिगार्डिंग भी यहाँ पे कुछ एक अपडेट जो है वो रहने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में जो है वो हम लोग इन सभी अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें JOA IT post code 817 की, तो यहाँ पे JOA IT का सचिवालय के बाहर हंगामा, गुस्से में दिखे अभ्यर्थी। सीएम से मुलाकात के बाद हुए साथ सरकार से न्यायालय में शीघ्र पैरवी करने की लगाई गुहार। सुबह से मुख्यमंत्री से मिलने का कर रहे थे इंतजार, साय 6 बजे हुई मुलाकात। तो यहाँ पे 20 जनवरी को हिमाचल के सभी जिलों के शुक्रवार को सचिवालय में JOA IT post code 817 के अभ्यर्थी पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने सुक्खू सरकार से रिजल्ट निकालने और जांच प्रक्रिया पूरी करने की मांग की, ताकि जल्द से जल्द अभ्यर्थियों की यहाँ पे नियुक्तियाँ जो हैं वो हो सके। सुबह से अभ्यर्थी मुख्यमंत्री से मिलने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन जब तक दोपहर बाद भी बातचीत के लिए उनको यहाँ पे सचिवालय में नहीं बुलाया गया, तो उसके बाद जो है वो उन्होंने सचिवालय के बाहर हंगामा किया। उनकी मांग थी कि सरकार न्यायालय में लंबित पड़े इस मामले की पैरवी करे तथा वहाँ पे न्यायालय में वो अपना पक्ष रखे कि इस जो भी लंबित ये मामला पड़ा है उसको शीघ्र यहाँ पे हल करने का प्रयास किया जाए। अभ्यर्थियों का कहना है कि तेईस पच्चीस जनवरी को होने वाली सुनवाई में सरकार प्रभावी तरीके से अपना पक्ष रखे ताकि उनसे जुड़ा मामला जल्द हल हो सके। हालांकि इसके बाद करीब 6 बजे सीएम उनसे मिले और उन्हें आश्वासन दिया कि सरकार उनके मामले की पैरवी जो है वो प्रभावी तरीके से करेगी, जल्द इसका हल जो है वो निकाला जाएगा। गौर है कि पिछले 3 साल से ये मामला जो है वो न्यायालय में चला हुआ है। इसमें JOA IT post code 817 के 1 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी जो है वो प्रभावित हुए हैं। तो कुछ अभ्यर्थियों ने यहाँ पे 5-5 साल भी जो है वो तैयारी करी, लेकिन अभी तक जो है वो उनका यहाँ पे रिजल्ट तो निकल गया, लेकिन उनको अपॉइंटमेंट्स यहाँ पे नहीं दी गई। तो अब जो है वो यहाँ पे 25 जनवरी को होने वाली सुनवाई में ही पता चलेगा कि अब उनके साथ जो है वो क्या होगा, उनको कब नियुक्तियाँ मिलेंगी, नहीं मिलेंगी, और इस ये मामला कहाँ तक पहुँच सकता है। इसके बारे में जो है वो जब 25 जनवरी को यहाँ पे कोर्ट में सुनवाई होगी उस टाइम ही पूरी इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल पाएगी।
नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका Himachal Pradesh board of school education Dharamshala से रहने वाला है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने टेंथ और +2 की जो डेट शीट है वो जारी कर दी है। तो पहले जो थी एक डेट शीट और आई थी तो वहाँ पे कुछ एक आपत्तियाँ जो है वो पाई गई थी। अब जो है वो यहाँ पे टेंथ और +2 की फाइनल डेट शीट जो है वो जारी हो चुकी है। तो यहाँ पे जो भी टेंथ की एग्ज़ाम है वो ग्यारह मार्च से लेकर इकतीस मार्च तक चलेंगे और इसमें जो भी रेगुलर स्टूडेंट हैं उनकी परीक्षाएँ जो हैं वो सुबह आठ बज के पैंतालीस मिनट से बारह बजे तक जो है वो चलेंगी। इसी के साथ जो एस ओ एस के स्टूडेंट हैं उनकी परीक्षाएँ जो है वो यहाँ पे दोपहर के बाद एक बज के पैंतालीस मिनट से पाँच बजे तक जो है वो होंगी। इसी के साथ अगर +2 के शेड्यूल की बात करें तो उनकी +2 की परीक्षाएँ जो है वो दस मार्च से स्टार्ट होकर यहाँ पे इकतीस मार्च तक जो है वो चलेंगी। इसी के साथ हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला ने एस ओ एस की एट्थ और टेंथ की जो परीक्षा है उसका परिणाम भी यहाँ पे घोषित कर दिया है। तो जो भी एस ओ एस के स्टूडेंट है आठ एट्थ और टेंथ के, वो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला की वेबसाइट पर जाकर अपना रिजल्ट जो है वो चेक कर सकते हैं। इसी के साथ हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर्ड ने तीसरी, पाँचवीं, आठवीं, नाइन्थ और यहाँ पे प्लस वन कक्षा के प्रश्न पत्रों के लिए तय तिथि उन्नीस जनवरी को जारी रखते हुए बोर्ड ने तारीखों में बदलाव करने का निर्णय लिया है, जि-, जिसे बढ़ाकर अट्ठाईस जनवरी कर दिया है। अब स्कूल प्रशासन जो है वो यहाँ पे थर्ड, फिफ्थ, एट्थ, नाइन्थ और प्लस वन के जो प्रश्न पत्र हैं उनके लिए अप्लाई जो है वो अट्ठाईस जनवरी तक कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे एस ओ एस की जो परीक्षा होनी है उ-, उसकी एट्थ की डेट शीट भी जो है वो यहाँ पे जारी हो गई है। तो ये सारी डेट शीट जो है वो, वो आप लोगों को Himachal Pradesh board of school education Dharamshala की वेबसाइट पे जो है वो मिल जाएंगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट भी आपका जो है वो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला से संबंधित ही रहने वाला है। तो नकल करने पर आठ परीक्षार्थी एक साल तक परीक्षा देने के लिए अयोग्य घोषित। तो यहाँ पे जो है वो परीक्षाएं चली हुई थी एट्थ और टेंथ की और +2 की भी, तो जिसमें जो है वो यहाँ पे अनुपूरक परीक्षाएं चली हुई थी। इसमें सात परीक्षार्थियों को नकल करते हुए पकड़ा गया और जमा दो की परीक्षा में जिस जो कि अंक सुधार परीक्षा थी उसमें एक परीक्षार्थी को यहाँ पे नकल करते हुए पकड़ा गया। अब ये जो भी आठ अभ्यर्थी हैं उनको एक साल के लिए परीक्षा देने के लिए जो है वो अयोग्य घोषित कर दिया है। तो ये जो भी विद्यार्थी हैं वो अगले एक साल तक यहाँ पे Himachal Pradesh board of school education Dharamshala की परीक्षा नहीं दे पाएंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका HPU ICDEOL से संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे HPU ICDEOL ने बी और बी कॉम प्रथम से लेके थर्ड ईयर तक के पाठ्यक्रम को यहाँ पे सार्वजनिक किया है और उनके पाठ्यक्रम में चेंज किया है। तो चॉइस बेस्ड सिस्टम के तहत बीए व B.Com का नया पाठ्यक्रम जारी। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के ICDEOL ने जो है वो चॉइस बेस्ड सिस्टम के तहत बीए व B.Com का नया पाठ्यक्रम जारी कर दिया है। ICDEOL प्रबंधन ने बीए व B.Com प्रथम से लेके जो है वो तृतीय वर्ष तक के पाठ्यक्रम को अंतिम रूप देते हुए इसे, इसे सार्वजनिक कर दी है। प्रथम वर्ष में विद्यार्थियों को आठ सब्जेक्ट चुनने होंगे। तो जो भी अभी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, अपनी एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर रहे हैं, उनको यहाँ पे आठ सब्जेक्ट चुनने होंगे। इसके तहत जो है वो इलेक्टिव वन से दो सब्जेक्ट होंगे। तो वहाँ पे आपका जब भी आप अपने यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करेंगे, सब्जेक्ट चुनेंगे, तो वहाँ पे ग्रुप बने होंगे। तो जो फर्स्ट ग्रुप होगा इलेक्टिव वन, वहाँ से आपको दो सब्जेक्ट चुनने होंगे। इलेक्टिव टू ग्रुप से आपको दो सब्जेक्ट चुनने होंगे। जारी किए गए पाठ्यक्रम के अनुसार विद्यार्थियों को एक एम आई एल अनिवार्य चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट भी रखा गया है, जिसके तहत हिंदी या संस्कृत सब्जेक्ट चुनना होगा। तो एक जो है वो चॉइस बेस्ड सब्जेक्ट रखा गया है, अनिवार्य रहेगा ये। इसमें आप या तो जनरल हिंदी ले सकते हो या तो संस्कृत ले सकते हो। तो हिंदी और संस्कृत में से आपको एक सब्जेक्ट जो है वो लेना ही पड़ेगा। जबकि एक A E C C choice based subject रखा गया, जिसमें आपको हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत में से एक चुनना होगा। तो यहाँ पे भी आपको हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत में से कोई एक सब्जेक्ट जो है वो चुनना होगा। इसके बाद जो है वो एक ए ई सी सी अनिवार्य सब्जेक्ट एनवायरमेंटल यहाँ पे साइंस जो है वो रखा गया है। तो एनवायरमेंटल साइंस सभी को यहाँ पे लेनी पड़ेगी और एक अनिवार्य सब्जेक्ट अंग्रेजी जो है वो चुनना होगा। ICDEOL प्रबंधन ने विभिन्न यहाँ पे संख्याओं के लिए बाईस कोर इलेक्टिव कोर्सेज और तेरह अनिवार्य कोर्सेज की सूची जो है जारी कर दी है। तो जो भी यहाँ पे अनिवार्य कोर्स होंगे तेरह, उनकी सूची भी आ गई है और जो इलेक्टिव सब्जेक्ट है उनकी सूची भी यहाँ पे आ गई है। इसी तरह सेकंड वर्ष के जो विद्यार्थी हैं उनके पाठ्यक्रम में भी चेंज हुआ है, उनको भी जो है वो इलेक्टिव वन से दो सब्जेक्ट, इलेक्टिव एक से एस ई सी के तौर पर दो विषय, इलेक्टिव दो से दो सब्जेक्ट, अंग्रेजी एक अनिवार्य सब्जेक्ट होगा, उनमें से वो जो है वो चुनने पड़ेंगे। एक choice based M I L subject Hindi या संस्कृत होगा। इसी तरह से विभिन्न सब्जेक्ट्स की सूची भी साथ दी गई है और जारी कर दी गई है। तो जो भी विद्यार्थी जब भी अपने एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करें तो इस तरीके से वो अपने यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो चुन लें। तो दोस्तों ये तुम्हारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर यहाँ पे आपको फिर भी कोई डाउट आता है, आपकी कोई क्वेरी है या आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे, उसके बाद जो भी आपका डाउट होगा या जो भी आपकी क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग जो है वो आप लोगों ने मुझे वहाँ पे पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पे मैं आपके डाउट या क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तथा ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।